पूरे देश की संस्थाओं पे भारत सरकार ने अवैधानिक तरीके से कब्जा कर लिया है। हिंदू, मुस्लिम और जिन्ना का जो एजेंडा है, जो पुराना मॉडल ये लेकर आ रहे, उसको स्टार्ट करने की कोशिश कर रहे, लेकिन वो स्टार्ट नहीं होगा। वो तो पंद्रह मार्च तक यहाँ पर रहेगा, उसके बाद में चला जाएगा यहाँ से। जब फिर चुनाव आएगा फिर आ जाएगा। देश के सारे मंत्री जा रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं, घर घर जा रहे हैं, कैंपेन चला रहे हैं। घर घर जाना चाहिए था छह महीने पहले। उसको
आप कहना चाह रहे हैं कि जो हिंदू-मुसलमान वाला कार्ड है वो
वो कार्ड है, वो किसी चौराहे पर लगा दो वहाँ पे, और उस पर बताया कि इससे हमने इस इशू से सरकारें बनाई थी।
नमस्कार, इस समय हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे शख्स से जिसने सिर्फ उत्तर प्रदेश ही नहीं, इस पूरे इलाके में, उत्तर भारत में किस तरह से पूरी राजनीति को किसान केंद्रित किया जा सकता है, यह इस दौर में करके दिखाया है। इस समय हम देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में गृह मंत्री से लेकर तमाम लोग घर-घर जा रहे हैं, वोट मांग रहे हैं। शायद इसकी बहुत बड़ी वजह है किसान आंदोलन। किसान आंदोलन के सबसे बड़े चेहरे महे Rakesh Tikait जी, आपसे हम ये जानना चाहते हैं, आपका NewsClick में स्वागत है। और आप एक बहुत बड़ी विरासत, जो किसान आंदोलन की विरासत है, उसका आप प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। एक समय ये पूरा का पूरा इलाका देश में प्रधानमंत्री तय करते थे, आज कई मुख्यमंत्री और 2024 का चुनाव सब आपके ऊपर निगाह लगाए हुए हैं। लोग देख रहे हैं कि किस तरह से किसान आंदोलन इस देश की राजनीति की धुरी बना हुआ है। आपको क्या लगता है कि उत्तर भारत में जो चुनाव है, कम से कम तीन राज्यों में, उत्तर प्रदेश, पंजाब और उत्तराखंड, यहाँ जो किसान आंदोलन का असर है वह कितना तगड़ा है?
देखो, जो 22 का जो असर है वो रहेगा। ये जो आंदोलन तेरह महीने चला, इसका असर रहेगा और इसका असर 2024 तक देखने को मिलेगा, जो आपने कहा। अभी 22 के चुनाव है तो इसमें भी देखने को मिलेगा। जो लोग तेरह महीने दिल्ली में आंदोलन चलाया, <clears throat> केंद्र बिंदु दिल्ली रहा और दिल्ली के आसपास का क्षेत्र रहा, और पूरे देश में आंदोलन हुए। जब जब भी संयुक्त मोर्चे ने कॉल दी, पूरे देश ने उस कॉल को फॉलो करा, उस पे एक्शन करा। अगर भारत बंद का करें तो भारत बंद में पूरे देश ने सहयोग करा। अगर कहीं ट्रैक्टर चलाने की बात आई तो पूरे देश ने ट्रैक्टर चलाए। तो ये अंडर करंट पूरे देश भर में है।
और हमने फिर भी ये कहा <clears throat> कि अपना किसान आधे रेट में फसल बेच के जहां उसको वोट देनी है वो दे सकता है। अपनी फसल बेच रहा है वो, वो यहाँ से आलू का किसान हो चाहे वो बाजरे का किसान हो, पूरे देश भर के बाजरा आठ सौ रुपये क्विंटल तक राजस्थान में बाजरा बिका। इक्कीस सौ रुपये का एमएसपी है भारत सरकार का। आठ सौ रुपये में एक हज़ार रुपये में वो वोट कहाँ देगा, वो दे सकता है। यहाँ का गन्ना किसान है उत्तर प्रदेश का, चौदह दिन में गन्ने का भुगतान होना चाहिए, भुगतान नहीं होता। पिछले साल का भी बहुत पैसा रुका हुआ है।
लेकिन योगी जी का कहना है कि काफ़ी भुगतान हो गया और गन्ना किसान खुश हो गए।
मतलब लखनऊ से बैठ के तो कुछ ही बात कह लो, मतलब जिन किसानों को पिछले साल का पैसा नहीं मिला और सरकार कह रही, मुख्यमंत्री जी कह रहे कि वो खुश हैं, तो वे कह रहे तो सरकार है, वे कह लो कुछ ही, लेकिन उन परिवारों से पूछो ना कि जिनको पैसा एक साल पहले मिलना था वो पैसा अभी तक नहीं मिला, तो कैसे वो खुश रह जाएगा? और अपनी नाराजगी वो कहाँ पे जाहिर करे? हमने तो गांव के लोगों को सबको कहा है कि भारत सरकार के लोग आ रहे, पाँच साल में एक बार वे आते हैं, उनका त्यौहार है, वे मनाने गांव में आएंगे, तो उनसे क्वेश्चन जरूर करना। तो अब गांव के लोग उनसे क्वेश्चन कर रहे हैं।
जैसे दो चीज़ें मैं आपसे जानना चाहूँगी। मैं अभी आ, आपके घर आ, होकर भी आई, पूरे इलाके में लोगों से बातचीत भी की। दो चीज़ें लोगों के दिमाग में बहुत साफ हैं कि आपकी वजह से गृह मंत्री तक को घर घर जाना पड़ रहा है। लोग हंसी मजाक भी कर रहे थे कि टिकैत जी का ये जलवा है कि उन्होंने सबको उतार दिया है, लोगों की नाराज़गी है। लेकिन उधर जो भाजपा समर्थन है वो भी काफ़ी तगड़ा है और मुजफ्फरनगर सीट भाजपा मान के चल रही है कि उसकी अपनी है, और वो कह रहे हैं कि अब हमने नाराज़गी मैनेज कर ली और किसान आंदोलन तीनों जो मांगे थी वो तो हमने पूरी कर ली, कृषि कानून वापस ले लिए हमने।
तीन काले कानून एक आने वाली बीमारी थी, उस बीमारी की रोकथाम हुई है। अभी जो मौजूदा बीमारी है, जो फंगस लगी हुई है, वो दिल्ली के पार्लियामेंट से ठीक होगी। किसान का इलाज दिल्ली के पार्लियामेंट में है, उसका हॉस्पिटल पार्लियामेंट है, वहाँ से बीमारी ठीक उसकी हो सकती है। यहाँ पे उसकी भर्ती नहीं हो रही। वो गांव में है, गांव में ये डॉक्टर हैं, दिल्ली से जाते हैं तो गांव के लोग इनको मरज बताते हैं अपना, वो रिएक्शन है एक किस्म से, वो आप देख रहे होंगे क्या हाल है। ये झूठ बोलने में नंबर एक है, ये झूठ बोलने में सरकारें गोल्ड मेडल जीत गई।
झूठ बोलने में। देश के गृह मंत्री, देश के सारे मंत्री जा रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं, घर घर जा रहे हैं, कैंपेन चला रहे हैं। घर घर जाना चाहिए था छः महीने पहले।
योगी सरकार का कहना है, आप दिल्ली में इस समय हैं, दिल्ली से लेकर आपके इलाके तक अगर हम बाय रोड जाएं, दिल्ली में भी जाएं, तो सबसे ज़्यादा प्रचार योगी सरकार का है, नंबर वन सरकार है, सबसे ज़्यादा रोज़गार दिया, सबसे ज़्यादा सड़कें दी। मैं उनके प्रचार की बात कर रही हूँ, उनका जो बैनर पोस्टर आप देख रहे होंगे, आपको भी दिखाई दे रहा होगा। तो ये जो प्रचार है, और अब वो किसानों के हितैषी, भाई तीन हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये, दो दो हज़ार रुपये महीना की जो स्कीम है, वो अभी लोग बता रहे हैं एक महीने में दो दो बार राशन भी मिल गया।
ये अभी मिल रहा एक एक महीने में दो दो बार राशन और छः हज़ार रुपये साल के जो दे रहे हैं, दो हज़ार रुपये तीन महीने में, चार महीने में आते हैं। किसी किसान ने चालीस क्विंटल अपना धान बेचा, वो उसका बिका बारह सौ रुपये क्विंटल, सात सौ रुपये पर क्विंटल का उसका नुकसान हुआ और इन्होंने उसको दिए छः हज़ार रुपये, तीस हज़ार का उसको नुकसान हुआ, तो उसको तो नुकसान हो रहा है ना। हमने ये कहा कि एमएसपी गारंटी कानून ये लेकर आ जाए, उससे किसानों को कुछ राहत हो जाएगी। उस कानून को बनाना नहीं चाहते।
इन चुनाव में कैसे एक मुद्दा बनाएंगे या मुद्दा बना पाए हैं? आपको अभी क्या लग रहा है, दस तारीख को आपके इलाके में चुनाव है, फिर फिर उसके बाद तो उत्तर प्रदेश सात चरणों में है, तो पॉलिटिकल पावर जो है, आपको लगता है कि किसान इस्तेमाल कर पाएगा बिना चुनाव में उतरे?
देश में संगठन, आंदोलन और आंदोलनकारी मजबूत चाहिए,
जिन्हें मोदी जी आंदोलनजीवी कहते हैं।
हाँ, वो मजबूत चाहिए, आंदोलनजीवी देश में मजबूत चाहिए। तो अगर आंदोलन देश में मजबूत है तो एक ही दिन में दोनों सदनों में कानून बन भी सकता है और कानून वापसी भी हो जाएगा। वो कोई चुनाव तो लड़के वहां पे गया नहीं था कोई किसान, जो कानून वापसी लिए वहां पे, तो दोनों सदनों में एक ही दिन में कानून वापसी हुए। तो वो सड़क की ताकत अगर मजबूत होगी, सड़क से आवाज़ लगाई जाएगी तो सड़क की आवाज़ तेज है, पार्लियामेंट की आवाज़ से ज़्यादा तेज है सड़क की आवाज़। तो सड़क की आवाज़ भी देश में मजबूत रहनी चाहिए।
अब आप सवाल सिर्फ आपके इलाके का, आपका इलाका लगातार चर्चा में है। गृह मंत्री जी कैराना में बार बार याद दिला रहे हैं कि कितना हिंदू मुसलमान, वो जाट को बता रहे हैं कि जाट किस तरह से मुसलमानों से लड़ता रहा, भाजपा और जाट में समानता देख रहे हैं।
आ, फिर योगी जी का स्टेटमेंट आया, उन्होंने बयान दिया कि किस तरह से मुजफ्फरनगर में 2013 की उन्होंने याद दिलाई, भूल नहीं रहे हैं 2013, वो बता रहे हैं कि सबसे ज़्यादा हिंदू मारे गए, सबसे ज़्यादा हिंदू जेल में गए। ये सब जो हो रहा है इसका कैसे जवाब आप दे पाएंगे?
वो बीजेपी वाले तो थे नहीं है, बीजेपी वाले तो अपने घरों में सो गए थे, आपस में लड़ा दिए। जो गांव के सीधे भोले लोग थे इन्होंने वे तो लड़ा दिए और अपने घर में सो गए। तो अब वो
नहीं, सारे तो मंत्री भी तो बन गए, संगीत सोम जी हैं, बालियान जी हैं।
अब वो ट्राल नहीं चलेगा, अब वो ट्राल नहीं चलने का। वो जो पुराना मॉडल है इनका, उसको ये वो अंदर रखा रहता था, वो एंटीक पीस हो गया, वो अब शोकेस में लगेगा किसी चौराहे पे, उसको उस मॉडल को किसी चौराहे पे लगाना और ये बताना कि हमने इस मॉडल से यहाँ पे देश की सरकारें बनाई थी। अब उसको
आप कहना चाह रहे हैं कि जो हिंदू-मुसलमान वाला कार्ड है वो
वो कार्ड है वो किसी चौराहे पर लगा दो वहाँ पे और उस पर बताया कि इससे हमने इस इशू से सरकारें बनाई थी। वो पुराना उसको पेंट करके और उसको ठीक कर रहे हैं और उस मॉडल को फिर चलाना चाहते हैं। धक्का लगा रही पूरी सरकार है दिल्ली से जा जाके और मुजफ्फरनगर में धक्का लगा रहे। मुजफ्फरनगर कोई ट्रायल फील्ड है क्या कि वहाँ से ही सब चीज़ें मुजफ्फरनगर से ही स्टार्ट होती है? मुजफ्फरनगर और पश्चिम उत्तर प्रदेश अब ट्रायल फील्ड नहीं होगा किसी भी राजनीतिक उसका। वहाँ पे क्या हॉस्पिटल दिया आपने? आपकी सरकार वहाँ से बन गई, आपने कोई वहाँ पे कोई हॉस्पिटल दिया? आपने बढ़िया कोई एजुकेशन हब वहाँ पे दिए? क्या लड़ाई
अभी तो मोदी जी मोदी जी गए थे वहाँ, कुछ स्पोर्ट्स एकेडमी भी शुरू की है उन्होंने।
मतलब साल के जब लास्ट ईयर हो गया तो उस टाइम पे करेंगे, इनकी सरकार आगे जब भी तो करेंगे। ये तो अब जाने वाले लोग हैं। गांव के लोग अपनी भाषा में अपना क्वेश्चन तैयार करके भारत सरकार से पूछ रहे हैं और ये एक बड़ी चीज है। देश में आंदोलन जब किसानों का हुआ, यहाँ से उन्होंने बहुत सी चीज सीखी और इस आंदोलन का फर्क ये रहा कि सारी पॉलिटिकल पार्टी किसानों का नाम लेना शुरू करा, लोग उनसे क्वेश्चन कर रहे हैं। तो ये एक बड़ी जीत किसान आंदोलन की है।
एक चीज़ मैं टिकैत जी आपसे जानना चाहूँगी, किसान आंदोलन जब चल रहा था, सरहद पे सब बैठे हुए थे, उस समय जब विधानसभा चुनाव हुए तब आप भी तमाम जगहों पे गए, आपको मैंने पश्चिम बंगाल में भी सुना उस समय। उस समय आपने सीधे सीधे नारा दिया कि भाजपा को हराना है और तकरीबन सारे राज्यों में जहाँ जहाँ आप गए, हम लोग भी साथ साथ गए बहुत जगहों पे। आ, अब इस बार आप नहीं बोल रहे ऐसे सीधे सीधे, इसकी क्या वजह? उस समय आपने पश्चिम बंगाल में जाके, मुझे आपका भाषण भी याद है जहां आप तमाम लोगों से मिल रहे थे, आह्वान दे रहे थे, पूरा संयुक्त किसान मोर्चा गया था, वहां पे नारा सीधा था कि भाजपा को हराना है, कम से कम एक चीज़ बहुत क्लियर थी। जब आपके अपने राज्य में चुनाव है तब ये नारा क्यों आप नहीं दे पा रहे? क्या आपके ऊपर भी दबाव है?
नहीं, हमारे ऊपर कोई दबाव नहीं।
भाई तेरह महीने आंदोलन करके, तेरह महीने की किसान की ट्रेनिंग होने के बाद में किसानों ने अपनी तीन तीन फसल आधे रेट में बेचने के बावजूद, और फिर हम ये बताएं कि आप किसको वोट दोगे, तो वो तो किसान समझदार हो गया खुद। उसने कहा जी आप बगल हट जाओ इससे, हम अपने आप कर लेंगे। अब हम तो कहीं नहीं कह रहे, हमने कहा है कि आधे रेट में फसल बेच के सर्दी, गर्मी, बरसात और सर्दी, चार मौसम देखने के बावजूद आपको जहां वोट देना वो दे सकता है।
अजय टेनी में ऐसा क्या खास है कि मोदी जी कानून तो वापस ले लेते हैं, कहते हैं कि भाई हम समझा नहीं पाए, लेकिन अजय टेनी को हटाते नहीं और रैलियों में भी अजय टेनी साथ में खड़े रहते हैं, क्यों?
उसका जवाब तो बीजेपी के लोग ही दे सकते हैं, सरकार के लोग। हमारे पास तो कोई जवाब है नहीं उसका।
क्योंकि आपकी बातचीत योगी सरकार के कई मंत्रियों ने कहा कि आपने भी उनसे बात की थी।
योगी सरकार योगी सरकार ये कहती है कि अजय टेनी भारत सरकार का है, हमारे हाथ में नहीं है।
एक बहुत सीधा सवाल, आप सीधे ज़मीन का कंपन महसूस करते हैं।
हाँ।
यहाँ जब गाज़ियाबाद में पूरा का पूरा लगा हुआ था, उस समय भी गाज़ीपुर बॉर्डर पे जो आपका पूरा जमावड़ा था, उसमें आपके आंसुओं ने पूरा स्थिति बदली, दूसरे ढंग का आवेग दिया। आज की तारीख में आप बतौर किसान नेता, आप बतौर भारतीय नागरिक क्या देखते हैं कि आपके राज्य में क्या होने जा रहा है?
जनता नाराज है इनसे। अब अगर फेयर चुनाव हो जाए तो इनकी हार होगी और बेईमानी से जीत जाएंगे। हम चुनाव से बगल है।
हाँ, इसीलिए मैंने कहा बतौर भारतीय नागरिक आप कैसे देखते हैं?
हम ये कहा कि अगर फेयर चुनाव होगा तो ये चुनाव हारेंगे और बेईमानी होगा तो चुनाव जीतेंगे।
तो फेयर चुनाव की कितनी संभावना आपको दिखती है?
कम है।
क्या आशंका आपको है? आपके मन में क्या आशंका है? आपने बहुत चुनाव देखे, बहुत दौर देखे आपने।
नहीं, हमें नहीं, ये तो ये तो जनता के जनता के मन में है, जिनकी वोट कटवा रखी, पंद्रह हजार से कम हारने वाला कैंडिडेट सत्ता पक्ष का कैंडिडेट जीतेगा।
मतलब आपका कहना है कि अगर किसी का अंतर पंद्रह हजार से कम रहा,
अगर किसी का कैंडिडेट वो तो बीजेपी का जीतेगा। इतनी वोट इनके पास में रहेगी सरकार के
हर जगह पंद्रह हजार का एडवांटेज है इनके पास।
है। चुनाव आयोग को इस पे सख्त रहना पड़ेगा। पूरे देश की संस्थाओं पे भारत सरकार ने अवैधानिक तरीके से कब्जा कर लिया है, जो दिखाई नहीं देगा।
तब तो विपक्ष के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा।
हमें नहीं पता, मुश्किल होगा भाई विपक्ष वाले जिनको इलेक्शन लड़ना है, देखो हम कोई इलेक्शन लड़वा रहे हैं उनको, विपक्ष वालों को। हम तो अपने आंदोलन की बात कर रहे।
आप आंदोलन की बात कर रहे हैं और आप मीडिया को भी बहुत धुलाई कर रहे हैं, क्योंकि आपके जो ट्वीट्स हैं और आपके जो जहाँ जहाँ आप जाते हैं, जो बड़े बड़े मीडिया घराने आपको बुलाते हैं, क्योंकि आपको बुलाते भी हैं वे और आपसे डांट भी बहुत खाते हैं। मीडिया को क्या कितना सिखाया आपने?
कैमरा और कलम पे बंदूक का पहरा है। मीडिया की मजबूरी है। मीडिया को एक नोटिस मीडिया को चला जाए, कोई पक्ष में दिखाएगा, निष्पक्ष दिखाएगा तो उसको नोटिस जाएंगे। तो मीडिया वाले तो वकील ही करते रहेंगे। एक बिजली का नोटिस और नक्शे का नोटिस चला जाओ तो मीडिया हाउस तो बंद हो जाएंगे। तो उनकी मजबूरी है कि सरकार के साथ में रहना, सरकार जो चाहती है उसको दिखाना, ये उनकी मजबूरी है।
लेकिन आपसे उनका प्रेम भी बना हुआ है, आपको बुलाते भी खूब हैं।
दिखाने के लिए तो बुलाते ही हैं। जब सद्दाम हुसैन को फांसी दी गई तो सजा भी सुनाई गई, कोर्ट भी हुआ, उनके वकील भी करेंगे, लेकिन पता था कि फांसी देंगे। तो ऐसा ही मीडिया का है, वे बुलाते भी हैं, हमको पता भी है कि एजेंडा इनका सेट है, लेकिन फिर भी जाते हैं। हमें अपनी बात कहने का मौका मिल जाता है, उनका धन्यवाद है कि कम से कम हमारी बात जनता तक भी पहुंचा रहे।
एक आखिरी सवाल, आपने मुजफ्फरनगर में नारा दिया था अल्लाह अकबर और हर हर महादेव साथ का, आज भी क्या टिकैत जी का नारा यही है?
नहीं, ये नारा तो देश में बहुत पुराना चला हुआ है, हर हर महादेव अल्लाह अकबर का नारा तो ये तो टिकैत साहब के टाइम पे ये नारा लगता था, ये तो लगता रहेगा।
आ, इस तरह से दो चीज़ें बहुत साफ हैं जो टिकैत जी का पूरा का पूरा आकलन है कि भाजपा जिस तरह से हिंदू-मुसलमान करने की कोशिश कर रही है वह एक पुराना मॉडल है।
पुराना मॉडल है।
इस पुराने मॉडल पर इस बार उत्तरा उत्तर प्रदेश में और कम से कम आपके इलाके में वोट नहीं, ये ट्रॉल नहीं होगा, ये नहीं होगा।
ये ट्रायल नहीं होगा, ना
और दूसरा बहुत बड़ा जो एक सवाल है कि किस तरह से वोटिंग होगी, लोग नाराज़ हैं, नाराज़गी कितनी वोटों में तब्दील होगी, यह fair election, quote unquote fair election कितने होते हैं उत्तर प्रदेश में, निष्पक्ष चुनाव कितने होते हैं, कितने मतदान होने दिया जाता है, इस पर निर्भर होगा। लेकिन जनता निश्चित तौर पे नाराज़ है।
नाराज है।
जी शुक्रिया।